टॉप कॉलिटी और कंसिस्टन पर्फॉमेंस के लिए सिल्फ सिल्वर पंक्स एड मोटर्स नाम याद रखना पहला हेडलाइन्स इन्फोसिस, HCL टेक, निफ्टी ना टॉप लूजर्स, TCS टेक महिंद्रा और एकल अने LNT टेक, बैथी तरंट का घटा रिवर्स गेर मा आटो शेर, M&M निफ्टी ना टॉप लूजर्स मा मारूती बजाज आटो, हीरो मोटो और आईशेर मोटर्स एक थी बैड टका नीचे फार्मा शेर नी तब्यत सतत त्रीजा दिव से खराब, ग्लेनमार्क, रैन्यूवल, सन फार्मा ने डॉक्टर रेड़ी जेक थी दोड टका जिटला कट्या आओ आपने सीधार लईजे हमारा इंट्रेक्टिव वाल पर समझेए भारतिय मार्केट्स मा जारे उपला सरो थी मंदी बारमवार आउती जो हमेड रही छे आत्यारे तमें जुओ चो 23,900 तोडवानी कोशिश, क्या तमें 24,400 पर हता त्यानी बात आपने करिया थी याने 24,400 अवरोध ने वारम वार आपने मेंशन करिया हो थी कि जे आप 50 दिवस नी मुविंग अवरेज, 100 दिवस नी मुविंग अवरेज जे 24,350 पर, 325 पर हती त्यान थी फरी एकवार से लिंग आविऊ छे आवों तमने निफ्टी ना डेईली चार्ट से यह दिकास मता विदो उपला सरोती जे प्रोफिट बुकिंग आविऊ तेमा आज नी आ केंडल जुओ तमें उपर अवरोध आजे सवारे पन वाद करिये जो 4 दिवस तमने जुओ आज नो दिवस पन तमें जुओ तो 4 दिवस नो अवरोध जुओ आविदो उपला सरो पर तमें टकी नोहता रहा है अने 317 लेवल ने पार पहुंचया बाद त्यां थी से लिंग आवतू तो त्यार बाद मतवनों लेवल तमारा मांटे हातू ते हात वीस दिवस ती मूविंग अवरेज आटला दिवस ती जाडव याब बाद आजे ते लेवल पन तमें तोड़ी दिदू अने ते लेवल अतू तमारा मांटे 24,000 अगन साइंट याति हावे आगड तमें ए लेवल जूओ एटले ए लेवल तोड़ू 24,000 तोड़ू छेक नी अन 100 ने आसपास अता, तेयां थी 813 पर आवी गया, हवे फेवी सेलिंग जा अजना दिवसे, अना एक दिवस नी केंडल मां आजे गैप हतो, ते गैप फिल करवानी कोशिश अइयां थाती नोती, ते फाईनली आजे थाई गए, हवे आजे केंडल छे, ते तो बस सो दिव सपोर्ट लाईने उपर आवियती, राइट, सो हवे फरी एकवार चिंता आवी गई, आपड़ा सव कोई ना मन मा, कि जैरे दस दिवसी मुविंग एवरेज ने नीचे, जे आ लेवल थाई चे 906ड असपास, जो तेने नीचे नो तमने बंद मडे चे, तो शून थाशे, तो जो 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 ते प्रमाने दिवसी श्यरुवाद जेचे, ते खास सी मिद दायरा नी साथे च थाई चे, पन तियार बाद तमने जे वेचवाली आवती जो आवती जो आवती, साड़ा दस वागया असपास, ती ट्रेंट चेंज ते होने, एक ज कैंडल ए एकदम मूड जो आवती जो आवती जो आवती जो आवती, सो 24,000 पन अवे टकतू न थी ना, तियारे तम्हें आईया फरी एक वार काम करी राचो, डेज लो ने नजिक, 900 ने आसपास, सो परिस्ति आ प्रमाने, ओपन इंट्रेस्ट नी वाद करी लिए बिकास एकस पाईरी चे लूँ व 1064,100,000, 24,000, अने ते यार बाद 23,900 पन तूट्यू, बन्हे तमारा लो बन्हा, 834. तेर, हाई यादी थोड़ा सपोर्ट लेइने तमें उपर आवे आवे अपन अजू पन त्यां ती उपर नथी, 2300 आसपास न पुट्र वाइटर्स हजू पन फसायला चे, चली अवे 13.20, 13.15 आसपास नों समय थाई चुके हो चे, त्यारे आवे आजना दिवसे 24 जानी नीच ना बंद मा तमने जुआ मड़ी रहु छे, क्लियर कट आज सवार्य आपन आपने वाद करी जथी के जयां सुधी आ लेवल ने अंदर छिये कही थवान माथी, पना लेवल तोड़या बाद फर्दर मंदी ना संकेत पन बंता जुआ आवे आता, वाई चेंज फटावाट ब तमार माते लाइना उस्क्रीन पर, किमके एक महिनो पूरो थाई चे, नवेंबर महिनो आजे, हावे डिसेंबर में तमें जही रहा चो, तमें मन्थली चार्ट पर दस दिवस्नी मूविंग एवरेज टेस्ट आ पहला एक वकत करी अती ते तो इलेक्षन नो समय, औने अवे अवे डिसेंबर महिना मा फरियकवार आवो कोई लेवल आवे छे, तो पची फर्दर तमें मन्दी मा जशो, ते पची 22 सी मूविंग एवरेज पर तमने लेए जशे, जे थशे, बहु खतरनाक आंकडों चे, 22,180, तो जो मन्थली बेजिस पर तमें जुआ जाओ, तो आ बे बे लेवल्स समार आवार महतवना बनी रहा चे, डिसेंबर महिना माटे, नहीं तो आहला तजूपन खराब थावाना चांसिस बनी रहा चे, तो लेवल्स आथ अमारा मन्थली चार्ट नहीं जापती, आ बे लेवल्स चे के जने लीने, या तमने वेच्वाली आवती ब्रेक वित अपनु स्वागेच चे, आवो सीधाज बैंक निफ्टी पर नुजगरी लिए, सवती पहला डेली चार्ट समार माटे लहीना आविशूँ अने डेली चार्ट पर तमने जुआ अमर्शे के बैंक निफ्टी मा या खास प्रॉब्लेमेटिक लेवल जे बनतू अ 25,500 ती फरी एकवार रिजेक्शन आवियों अने 500 ने उपर तमारा इनफेक्ट आजना हाई जे चे, ते 700 साइट सुदी पन बन्या आता, पन त्यांती कन्फर्मेशन आवियों ने शाप सेलिंग तमने जू अमड़ी जिमा इंट्रडे लो 742 ना बन्या चे अने अत्यरे पन 742 ने नजीका जहीं आती कास कारो बार, सो प्रॉब्लम हवे तमार मांटे जे मेन सपोर्ट एरिया चे ते मात्र एककावन पांच सो छे, जे तूटवा पर फरी एकवार जे 200 दिवस्नी मूविंग आवरे जहीं आता तमारी थाई चे, तेने ने नजीक तमें जशो, तेवा चिंताना स्थान बनी रहा छे, सो अल्टिमेटली आवे एकावन पांच सो ने उपर छो ते असो धी हजू पन एकवगत खरिदारी नी तक तमने ज़रूर आपशे बैंक निफ्टी, नहीं तो पची आवे जो दुवान आवशे, तो ते पचास पांच सो फरी एक वार तमने लहीं ने जशे, तो आपन नहीं है, ती समझवा मड़ी रहूँ छे, पंदर मिनीत ना चार्ट पर अंजकरे लिए, पंदर मिनीत ना चार्ट नहीं सापती तमने आज नो दिवस जे छे, ते तमने जवा मड़ू दिवस नी शरुवाद पॉस्टिव थाई, अजु पन तमें 800 ती नीचे, तेरे फिलाल जेसे 950 आसपास कारोबार करी रहा छो, मंतली चार्ट अईया पन लिए वो बैंक निफ्ती ना एक महिना ना चार्ट पहला जो एलिए, एक महिना ना चार्ट ना इसापती अईया पन दस दिवस नी मुविंग एवरेज तमें ट पचास त्रणासो तूटू ना जोईया जे एक वकट तूटी हो तो डिसेंबर मा आ लेवल अने जो ए तूटी जाईछे तो पची आवे वीस नी वसी मुविंग अवरेज अमर माटे जग्या बने जे बहु खतरनाक लेवल चे सुड़तार इस जार साथ सो ते त्रेस, डिस सेंबर महीना माटे था हीने अत्यारे हर्डल बनी रहूंचे ते चे आ बावनजार पांचसो आजना दिवसे आप पुट राइटर जता थोड़ा ट्रैप थाया चे पन मन्थली एक्सपारी चेले बहु चिंता ना थी यले बावनजार ने सपोर्ड माटे अजू पन पुट चेंज ओपन इंट्रेस्ट चेंज ना इसापती शू थायो चे ते दमें जुओ आजना दिवसे तमने मेजर कॉल आउता जू अमरे आप बावन पांचसो वदारे लोकों ने वेचवानी इच्छा थाई चे आजे अने खरिदवानी जग्या आजो खई के बंती हो जो है तो 54 जानने नीचे बंत आवे तो अतम नहीं है ती कास मंतु जो हमरे रोच है वदू चर्चा करिए आपड़ी साथ लक्षमी श्री इन्वेस्मेंट ना अंशुल जैन पर जोड़ा रहा चे अंशुल आप बहुत-बहुत स्वागत है आपका सबसे पहले तो और सर गुड़ा सबसे पहले तो जो शार्प सेलिंग आती हुई देखने मिल रही है उसको ही समझ लेते हैं निफ्टी अभी भी वीक है बैंक निफ्टी पार्टिपेट जरूर करता है मंदी में लेकिन फिर भी वहाँ पर थोड़ा सा ब्रेक लग जाता है थैंक्स टू HDFC बैंक लेकिन फिर कोई दिक्कत नहीं समझ में आ रही है मार्केट में नीचे मेरे इसाब से यहां पर जो एक रेंज बाउंड एक्शन था हमने लास्टी भी डिसकुस किया था कि यह रेंज बाउंड एक्शन जो है यह कुछ समय चलेगा मार्केट में हमारी एक्सपेक्टेशन थी कि 4-5 दिन चलेगा और लटबा का 14 दिन है जहां रेंज के अंदर है एक अच्छी चीज हो रही है कि गैप जो चूटा हुआ था महाराश्टा एलेक्शन की वज़े से वो गैप रिलो गया है तो आप मार्केट में नीचे आने की कोई वज़े नहीं बचती है यहां से एक से दो दिन हम आप निकलते हुए देखेंगे लाश्ट वीक आपको याद होगा कि मैंने बारवा का था कि बैंक बीज आपको यहां से मैं बैंक बीज पाई करके चलना हूँ आप चाहें तो निफ्टी बैंक निफ्टी फूचर्ज या उप्शन में खरीच चकते हैं लाश्ट करीच चकत कराएंगे रिटेल इंवेस्टर को एक्जिट कराएंगे लोर लेवल पर और एक्विलेशन के बात जब ब्रेक आउट आएगा तो मार्केत में इच्छी तेजी डेवलप होगी तो अब यह ब्रेक आउट के लेवल्स कहां बनते हैं पहला लेवल बनता है बैंक निफ्टी पर देखेंगे तो बावन पांसों का और निफ्टी पर देखेंगे तो चौविस यार तीन सो पचास का और अच्छा है कि यह चार सेशन तीन सेशन साइड़ वेज रहें के निफ्टी यार्ट फोड़ी से नीचे भी आ गई है इससे हुआ है कि कटली वीवैप भी नीचे अब ब्रेक आउट आते हैं सरफ पर कटली वीवैप होता तो आप ब्रेक आउट पॉइंट और कटली वीवैप दोनों एक जगे हो गया है चौविस या तीन सो पचास यह मीजर रेस्टेंस के लेवल बन गया है प्रबाबली दो-तीन दिन और और कंसॉलिडेट करेंगे स्पेसिफिक और उसके बाद हमारी डिस्केशिन को आगे बढ़ाएं कौन से कौन से स्टॉक साज आपके रिटान पर अधिके मिट कैप स्टॉक बहुत समय से आपके क्लाइंस को आपके दर्शकों को मैंने बाई नहीं दिया थे मिट कैप स्टॉक देता हूं अगें स्टैं क्रेंट मार्केट प्राइज 222 पर लॉंग करके चल सकते हैं 210 रुपए का एग्रेसिव स्टॉप लॉस है और मैं सजेस्ट करूँगा कि आप 200 रुपए का क्लोजिंग बेसिस का स्टॉप लॉस लगाएं और उपर में अगर तीन से चार अपते स्टॉप को होल्ड करते हैं तो हाई लाइक लिए कि ये 290 रुपए तक का टागेट टेस्ट कर सकता है तो आपको NIIT बाई करके चलना चाहिए और ये वो समय नहीं है जहां आपको multiple positions लेनी चाहिए तो एक स्टॉप के साथ हम स्टिक करेंगे विलाल इसमें ब्रिक आउट दिख रहा है अब अंचुल जो बड़े स्टॉक्स हैं उनके उपर ही हमारा सबसे पहले तो फोकस रहेगा और वहां पर आता है HDFC बैंक फाइनली सर ये all time high दिखाने लगा है लेकिन market अपना mood जो है वो दिखाता रहता है बार बार इस वज़े से थोड़े problem लेकिन फिर भी काफी अच्छी move दिखा दी HDFC बैंक ने सो फाइनली जब 1800 के ऊपर का close girl हमें देखने मिला था और आज भी action जो थोड़ा बहुत देखने मिला आप कैसे anticipate कर रहे हैं आने वाले वक्त में विकिस HDFC बैंक काफी bullish प्रयास कर रहा है लेकिन सफलता मिलेगी नहीं मिलेगी ये charts पर हमें समझना पड़ेगा में जो structure बन रहा है मैं इस पे बहुत ज्यादा सैटेस्पाइड हूं इस structure से पूरी तरीके से stock में जिससे आपका pattern बना हुआ है large cap stocks में rarely ये pattern बनता है लेकिन जब ये pattern बनता है तो stocks बहुत तेजी से चलते हैं अब इसको केवल एक काम करना है कि 18-100 के उपर दो तीन इन closing basis पर sustain करना है इस सीधा सीधा पहले जाके 2050 पर रुखेगा और 2050 के आसपास consolidation करके जब चलेगा तो ये 22 रुपय तक जाएगा तो overall जो structure बना है उसके breakout का टागेट 22 रुपय बन रहा है तो इस समय HDFC बैंक आपके portfolio में होना ही चाहिए आप पहले तो large caps होने चाहिए और large caps में भी HDFC बैंक आपके portfolio में होने ही चाहिए definitely so view अहिए फिलाल HDFC बैंक माटे आप रहाने बनी रहा हुचे large caps पर focus रहा हो HDFC बैंक पर focus रहा हो आप रहाने हूँ action possible जुआ मड़े रहा हुचे आगे बढ़ते हैं सर स्टॉक स्पेसिफिक हमारे radar पर आज आया है सबसे पहले ये विप्रो प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने मिली और नुवामा की और से होल्ड से बाई की रेटिंग जो है वो अब्रेट कर दी गई है और बाई रेटिंग के साथ 20 परसंट उपर के targets दिये गए है अब obviously reports है वो independent हैं लेकिन यूएस फेड के rate cut के उपर वो प्ले करना चाहते हैं और IT में आज काफी जयदा profit booking थी भी सही और उसमें भी विप्रो सर्थ थोड़ा सा बाकी larger जो IT players से उससे थोड़ा अलग भी चलता है लेकिन फिर भी आज इनके उपर रिपोर्ट निकाली गई है आप कैसे देखेंगे विप्रो आप देखेंगे तो वैसे तो अंडर performing counter in terms of IT space लेकिन फिलाल जो IT में पिटाई हुई है या जो correction आया है उसमें विप्रो एक विनर के तौर पर या यह कह सकते हैं कि रिलेटिव स्ट्रेंद देखा रहा है और इमर्ज होके दिख रहा है कि शायद यह अगला बड़ा लीडर हो सकता है तो डेली चार्ट पर विकली चार्ट पर अगर देखें उन्हें सप्ते का एक छोटा सा फ्लैट बेस का पैटन बनाया है ओवरॉल कॉंटेक्स्ट में देखें पूरा अगर चार्ट आप 2022 से देखना स्टार्ट करें तो वीकली चार्ट पर 141 वीक्स का कबनाया पैटन बना हुआ है जिसका अल्मोस्ट अंदवर जो ब्रेक आउट है 590 के उपर जैसे यह स्टॉक क्लोज करना स्टार्ट करेगा इस पूरे लुकुत तो चर्ट में उनल्की च़क्ट अपना नियुक्त करन लृषब करना रहे मिल जाएगा खेला बिल्कुत तो 440 सुदी आगड़ जयता जुआ मड़ी शेकर दमचे तो नजर राकवा ने रहेश रही है ती खास बूज इंटरस्टिंग जग्या पर काउंटर आपने जुआ मड़ी पूच है आगे बढ़ते हैं निफ्टी के थोड़े से टॉप गेनर्स लूजर्स पर नजर डालें बिकर्स मारकेट आल्मोस क्लोस पर आ गया है और आज जिन्होंने पार्टिसपेट नहीं किया उसमें SBI Life रहा बहुत ही बड़ी सेलिंग देखने मिली और इंशिरंस कंपनियों को लेकर एक बड़े न्यूस भी आये थे इस वज़े से ज्यादा सेलिंग आज SBI Life में देखने मिली HDFC Life पॉने 4 परसंट ये भी अगें ये न्यूस के बेज पर यहां पर पार्टिसपेशन सेलिंग की और देखने मिला है तो इंशिरंस कंपनियों पर थोड़ा सा फोकस था मैं सर आऊंगा आपके पास लेकिन क्विकली रैप अप कर लेते हैं मार्केट को मिन्वाइल त्रेविस जा ने पचास नू क्लोस तमने मड़ी रहा शे दर्शक में तरो सवाट अटका नो गटाड़ो छे आजना दिव से अविस जानने नीचे नो क्लोस प्रॉब्लेमेटिक छे ते वू आपने यहां थी खास समझवानू रहे शे बीजू बैंक निफ्टी बैंक निफ्टी माटे थी ने अजू पन रेंज बने ली छे किमके बावन जार ने नजिक नो क्लोस चे अजू पन बहु खराबी न थी टेक्निकली तमे जुआ जाओ तो पन यहां पन अर्धा टका थी वदूनी वेच वाली जुआ अमड़ी उपर बावन साथ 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 सा अजू पन चिंता अपावी रहु छे डिसेंबर नी शेरुवात के विधाय चे अवे जुआ जह तो हालत खराब तमने जुआमड़ी उपला सरोथी मेजर वेच वाली जुआ मड़ी टॉप लुजर्स नी जे वाद करी रहो तो तो तबने आ तेरे लाइफ इंशरेंस कंटि योना समाचारों ने कारण है मेजर वेचवाली, M&M सवा तरंटक आसपास ने वेचवाली, Infosys, Adani Port, HCL टेक लाए, वेरियेशन अबराल बदित जगह है, पहला तो क्लोज नो रियक्शन लगी लिए आपने, अंचुल पहले तो बताईए, आज का क्लोज कैसे देख रहे हैं, आप क्योंकि 24,000 के नीचे का क्लोज आपने वैसे वोट ओफ कॉन्फिदेंस पहले ही दे दिया था, लेकिन फिर भी कप ले लेते हैं, पहले तो आज के क्लोज का, प्रिके जब तक ये मार्केट 23,780 के ऊपर क्लोजिंग बिसेस पे होल्ड कर रही है, तब तक मेरे लिए मार्केट बुलेश है, मैं बाई ऑन डिप्स वाला ही कैंडिडेट हूँ, मैंने 24,200 के राउंड अपने ETF की हैं, अब म मेरा जो पहला लेवल निकल के आता है, वो 23,780 के आता है, 23,780 के मैं इंडेक्स के ETF, Nifty के ETF, Bank Nifty के ETF के बाई करना चालू करूँगा, क्योंकि मैं जनरली ऑप्शन्स में या फ्यूचर्स में ट्रेड नहीं करता हूँ, जैसा से भी भी कहती है, कि 100 में से 97, 98 में लोग लोग करते हैं, तो मैं ETF के द्वारा इंडेक्स में पार्टिस्पेट करता हूँ, वहाँ पर मेरी फर्स्ट बाइंग रेंज होगी, 23,780 के और उपर पहला टागेट 24,200 का रहेगा, 24,350 के खलका सा रेजिस्टेंस रहेगा, बट ओवराल 24,600 मुझे मार्केट आते हुए दिख रह करेंगा, बट इपर करेंगा, अगर कोई फ्लैश क्रैश मिलता एकदम से, तो आपको फटा फट वहाँ पर बाइंग कर लेना चाहिए, यह बहुत तेजी से, पहले बाइंग निफ्टी अपने टागेट करेंगा, उसके बाद निफ्टी अपने टागेट करेंगा, तो मैं बाइंग निफ्टी पे ज्यादा बुलीश हूँ, अन देप सिक्यावन पासू, फ्लैश क्रैश मिलता है, तो मैं वहाँ पर बाइंग जरना पर निफ्टी अपने टागेट करेंगा, तो व्यू आप रमाणे यहादी खास बनतों जो आपने रहों छें, नजर राकीश समझी रहा छिए, तमें सेक्टर समझो आजे, कि कया कया काउंटर सेक्टर जाता गेजे मां मेजर तमने वेचवाली बनती जो आमड़ी, सवती वदू वेचवाली आजे आतो आईटी सवा बै टका नीचे इंडेक्स बनते हो छे, ओटो नी अंदर पोना बे टका दोर टका जो आमड़ी तमने consumer durables नी अंदर वेचवाली छे, infra मा वेचवाली छे, समय सरकारी बैंक्स बचावबा आवया, सरकारी बैंक्स मा तेजी हैती, मीडिया मा तेजी तमने जो आमड़ी थोड़ी गणी, बाकी बद्दाज सेक्टर एल इंडेक्स मा मेजर मेजर वेचवाली न जो आम तो मन्तली एकस्पारी ने जिवसे वेचवाली आवती जो आमड़ी, अवे या नवेंबर सीरीज अवी हती, कि जे मा आठ्यावी से केजार करोड नू अल्रड़ी सेलिंग हतू, अने ऑक्टोबर सीरीज मा एक लाग करों। इल्ला वे पाचला बे महिना मा बदू अनुछ नुछ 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 नु आप जानने सेखों जो जो के आतला मुटा वेच्छ वाल होया तो छेंडेक्स विच्छए अन आधिक्सम वेच्छवाल इकरिया कईया लेवल पर करिया है आजे जे इंडेक्स में जे आपड़े जोयो अच्छानाक थीवर गट़े जोयो तमें कभूते प्रमाय मन्ती एक्सपायरी आती प्रमाय मन्ता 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 प्रमाय अग्जा उद्टार देखार हुए रिलाइस इंदसी प्रेट से रिलाइस इन्फोसी से डिस्वीयर से लास तनी ने टोबरो चे अगे देखान नथी तैक अगे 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 वेचान नथी दायों यह कि अगे महां प्रिग्डाव एक यह के विदे आव बिल्डाव इंदेक्स जो उठाली है। तरह दों के बदावश पीज़ा इन जो तरह से उपने वेज़ा है। आपने मात्रण दुनिया ना वैस्वीका अपने मात्रा शेयर वजारों मात्रा निर्ट आप्र बहुतास। यह बतावे जह कि आप विदेशी रोकान कारों जह अंदर दूर बेच्वाली करी अनना गम्मेध यह में करी इंडेक्स मुचर से नीचे लावतो तो इतले ना कोई फंडामेंटल लेको जोतान हो जह आवे ते लोको वेच्वा मड़े जदा चता भी सामय पक्षे हैं अपना स पोले लेच्वा करान कारों सपोट आपता रहा है औना आपड़ा वेचान्ना संस्ता की रोकान कराओं लेगे वीदेशी रोकान करान आपड़ाओं लेधार बिल्कुल तो आ महीनों जह नहीं भरपूर तयना माधे नू एक्शन बतावनाारो रही शेके छे डिसम्बर महीन जग्रिश सर पहला तो तुम्हारा पिक्स जाने लिए आज एक स्टॉक्स लिए ना आवया चो सरस्वाल्यू सरस जग्या ग्रोथ बता भी शके आत्यार लिए अपिर ना पिर एक स्टॉक्स जाने लिए आपने पुर्पूर ओडर रिजयू के तमाहम सरकारी इंच जाने कोई पढ़े आपने चिंता ना थी अनने त्रीजीू कि आवे जे एक्सपोर्ट ना आक्रा अंगम्हा तरफ तरफ ए अपने आपने शात जग्रा जोवा मरता अने जोवा मरता अने गयाज़ 22 मा अएक्सपोर्त नाउंगरो डिफेंस नाउं एक्विप्मेंट आपड़ा बारत नो लगभग अगयाती 12.000 करोड थो आपने जानियेशे के अत्तारे जातना फाइटर जैट से बनावेशे एक्पोर्ट करेशे एने आपता पांच वरस्तु थी एक्पन रुप्यान ओर ना मड़े तो अपने कोई चिंता करवानी जरूर ना थी अनने बिजो जेना समयोगी स्टॉक से अचे बीई एल वारत एलेक आपने डिफेस नियादर बहुत सक्रियाशे आने जे वस्तु बनावेशे आते देमें जानों चो के अत्तारे जे यूद चाली रहुचे रहुचे रश्यानी उप्रेयन वचे अने अत्तारे तो बले संधी थाई गई इस्राइलर ने इस्गुला वचे पर इलोको जे मुख इन शिप्यार से इपने एक सारों चे माने मजगाउं डॉक चोथो शेर चे तमारे प्रमाना फोट बहुत सब्सक्राइब हुचे तो ने जो राक इश्यू डिफेंस ना स्टॉक्स पर तमारे ने जो राकवानी सला आया तिकास बनी रही छे फोकस करता रहे श्यू अगरवदी है रियल एस्टेट सेक्टर अंशुल आज जा फोकस में था क्योंकि यहां पर भी एक रिपोर्ट बाहर आई है एचस बीसी की होर से और वो कह रहे हैं कि गोद्रेज डियलिफ शोबा प्रेस्टिज वहां पर बाई रेटिंग दी है वो कह रहे हैं कि जो स्लोड आउन देखने मिले था रियल एस्टेट की बुकिंग में वो कम इन्वेंटरी की वज़े से डिमांड कम नहीं हुआ है उनका ऐसा कहना है और उस वज़े से यहां पर थोड़ा सा इंपक्ट स्टॉक्स में आया था रियल एस्टेट का इंडेक्स एक बार देख लीजे निफ अच्छो रुपए के तम प्रॉफिट बुकिंग की सला दे रहे हैं बट जो काउंटर हमको काफी तेज लग रहा है वो है गुद्रेश प्रॉपर्टी में यहां पर बहुत बैतरीन अप्मूव आती हुए लिक रही है एक प्रिस्टीज एस्टेट है जहां पर हमारा वहां पर हमारी पर्स्ट चोईस है और चुकि आपने गोदेश प्रॉपर्टी का नाम दिया गोदेश प्रॉपर्टी भी हमको काफी अच्छा लग रहा है यहां पर अपसाइट ट्रिगर हो सकती है ऊपर में कहीं भी 29-2950 एक रेजिस्टेंट जोन है निकलने के बाद स्टॉप म में 3400 से 3500 रुपे तक की अपसाइड आईगी हम एक से डेर साल के प्रस्पेक्टिव से रियल एस्टेट स्टॉप में बाई रिक्मेंड करना है इंट्रम्स ऑफ अगर आपको इंवेस्टमेंट करना है सेकेंड बेस्ट च्वाइस हमको प्रेस्टीज एस्टेड लगता है हड़ पे DLF और गोदरिक प्रपर्टी आती है इन चारों काउंटर में कितना भी कम करने एक साल के प्रस्पेक्टिव में अठाण से 20 परसंड की अपसाइड देख रही है आउके सो व्यू आप रहने ही है ती खास बलतु जुआ में रहुचे नचे राखवाणी रियल एस जो HDFC बैंक साइजो स्टॉक अने अबिसली एना मा दंखम छे बैंक निफ्टी ने पन मूव करे तो 800 बी जो घटाडा साथे बन्था ही जे बन्था है पर अडार्सो ना लेवल पर फरी एक वारंवार आवी रहुचे काउंटर रही है काउंटर बिजनेस रिस्रुक्च्च पर बंधापी ने कदाच प्रूव करवानी कोशिश करी ला हुश है। पर बंधापी ने कदाच प्रूव करवानी कोशिश करी ला हुश है। पर बंधापी ने कदाच प्रूव करवानी कोशिश करी ला हुश है। पर बंधापी ने कदाच प्रूव करी ला हुश है। बंधापी ने कदाच प्रूव करवानी कोशिश करी ला हुश है। आप SBI Life और HDFC Life के चार्ट देखें अंचुल और समझते हैं जो न्यूज आई हैं आज बैंक्स की जो हिस्सेदारी है। थोड़ी सी कम करनी पड़ेगी ऐसा कुछ इरेडा जो रेगुलेटरी ऑथरीटी है इंशरेंस सेक्टर में उन्होंने ऐसा कुछ बता रखा है। तो IRDA जो हम बोलते हैं इंशरेंस वगरा की रेगुलेटरी यह एक इंसिटूशन है। प्रॉबलम यह पर यह है कि यह दोनों स्टॉक्स ने पिछले कुछ समय में इतना खास पाफॉर्म भी नहीं किया है। इसबीया लाइफ देख लिजिए एश्टी लाइफ देख लिजिए चार्ट कैसे लेख रहे हैं रहा है। तो उसके लिए ठीक ठाक रिट मिल रहा है यहां पर लेकर रख सकते हैं आपको आप इसे हाई मिल जाएगा। इसबीया लाइफ की बात है। यहां पर बीजनेश कहर आती हुए दिख रही है। और अगर उसके नीचे निकलता है स्टॉप हलागी उमीद कम है लेकिन अगर निकलता है तो और डाउंसर्ट जराएगी। फिरां आप तेरा सो पंद्रा पकड़के चलिए। अगर आपको इंशुरेंस स्पेस में कुछ लेकर रखना है तो वैसे मैं पूरा स्पेस को अवाइड करने की चलागी। आपके सो व्यू आई आवाइड नो बनतो जुआ में रहूँ छे। जगदिश सार जे आ इंशुरेंस माटे थीने आयार डिया त्वारा समाचार आवया छे। के बैंक से थोड़ी कदा जितार गटार वेले बहुँ शार्प सेलिंग आवियो SBA life मा पन थोड़ी असार आवी छे। कैरी ते समझ जो यह समाचारो कोई ट्रैक तमें जुओ छो और कोई सीधी असर आवती जुआ मड़ी होई अचार सती हच्छी सेकुरिटीज ना आव दो यह समाचार रहता तो यह तो इस पिलोवर इफिक बाद मा पचे आवशे पढ़ अत्यर फिलाल आपने फोकस इंशुरंस पर करिया अप्यादीश सार आपने जानों मुख्या करन यह से के तमने गराज रियाद अशे तो आपधी बैंकों ने खासके ने पीएसी बैंकों ने एक सुछने आप आपा मालवी तिक एलोपा इंशुरंस बीजिनेस पर चालू करू एंटा बागनी जे बैंकों होती एंशुरंस पर ना लाइफ अब दहाने आप अट आपके आटि नमारी पॉलिसी स बेच्वानी छे गनी अधी परियाद एवी उखी थी कि जारे कोई प्रन कस्टमर जे बैंक मां जाय छे कोई FTP माते कोई PPP माते की लोकर माते के वीजा कोई काम माते के स्रीС लिमिट माते के ओटराप माते काई जय जय थेंश्रेंस पॉलिस्य मेडी क्लिम पॉलिसी बोड में तो अमारे पॉलिस्य लेवाने पॉलिस्य यह कोटी शेर जो शेर ख़ा कियो शेर अन्य। करता था के नथी करता आप मात्रा जे सांब्लेरी बात छे अनने वह तो बहारन ओचु करवा अवस्तु करी होई तो पन शक्या छे एक पॉलिसी में रीजिक करवानी बहुत जरूर छे के जे लोको स्वेचायप होतानी पॉलिसी लियावा माकता हो है तानके जाए कोईपन चा सब्सक्तु करने दो सब्सक्तु करना चेशलिया भेचायप होता रांप्रा भीजिक फॉलिसी लिखासनी अवना मारी जीफ करने यह तो फोकस जरा आप ने जुआ अबत द्धा अगे बीजा काउंटर्स पर्टिकुलर्ली के जिमा थोड़ू एक्षिन तमने आजे मेजर वेच वाली तरफ दू बन्यू हाई तो तेमा बे तरंड स्टॉक सावी राज छे पाणवे एक खास मारे चर्चा कर भी होई तो ते छे टीटी एमेल टाटा टेली अंचुल नज़र डालि और दूसरा रेंज जो बनी है 80-81 पर आज सेलिंग आती हुई देखने मिली 78 तक गया था यह स्टॉक कैसे देख रहे हैं इसे अपके सवाल में यह आपका जवाब है कि न्यूस के बेस पर आप कब तक चला लेंगे एक बाद चल चुका है इस तो आप बहुत जादा इसमें कोई मूब दिखनी रही है 91 तक पुल बैक आ सकता है बट क्या इस पुल बैक में आपको लॉंग करना चाहिए बिल्कुल नहीं करना चाहिए इससे जितना दूर रहे उतना अच्छा है क्या अगर एक जलत जगह आप असे और नहीं निकल पाए तो यह वापे से लंबा प्र वड़ा फोन मा पन थोड़ी तेजी आवी ताड़ा तेली महराष्ट्र मा तेजी आवी अब अधू केटली असर पहुंचा डिशक्षेक हैं के वड़ा फोन तो अविसली शर्वाइवल ना क्वेश्चेंस चे तेर विलाद पन लोकों ने खबर नी बहु पसंचे ने बेच जे कम्तियों लीडा था था तो यह जे बैंक गरेंटी आपी पड़ी थी अब इव अधान के मोटर बागी ने चाल कॉप्री ने क्यों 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 के बेंचर बावीश पची यह प्याद बची यह स्पेक्ट्रम एयूर्पमेंट था है हमा आज आज अपनी शर्व तो नो अर्थाब के वखेदे लोगोने बैंक गरेंटी अपमाटे ए लोगो एक रवाब मन अथू आवे तो बेंगावा निदा चेमा बैंक गरेंटी शुपर आदमें अमारी बासे मागो चे अनने इक वस लोगिकल अर्गुमेंट अनने टेलीकॉम अथरोटी एनने विपूल सबस कि अधिक गरेंटी अफ़ानी जरूड नती अनने माझे गपटी अवर्पा हूद थारोटी नेष्टा है अज्योग अचे में अनने इंडियों वख्तिने भादर हो पांत लाख नीद गुवूगीं ने जो पांत लाख न गेंग गरेंटी और मुखिया तो आय पांत लाख सब्सक्राइब विच्रेशन डर्वाटी टैली शेए पर बाधी टैली अई पर फॉय विच्छाड वाधी तरहा चाहिए तो भार्ती टैली ने बात करी तो मैं जानों चे प्रमानेक कुछालबो अभी गिल्गेशन में एक सब्सक्राइब अट्ली तो आगी जुलाई मिना में 15 रपी यानि 20 रपी यानि आसपास आफी ग़ा है तो अज एकना शेहरों मात्र समाचने कहा ने को युख़ जो अज वस्त वस्त अपर जटी होँ है तो वनस तो बी वेरी खरफूर पन्नामेड लॉस्क कांपी नहीं इस क्वाधा स्टॉंग नथी जरूरती धियान पर राकवी नजर रहशे अबदात संकेतों पर अगर वद यह बीजा खास टॉप गीनर समुक बहुत सेलेक्टिव सरस काउंटर से था कि जह मां एक्शन तुमने बंतू जो अमेर विशे तेमा थी एक्छे मामा अर्थ है लेके होना सा कंज्यूमर अब अंज क्लियरली स्टेट किया था फिर से एक बार आज नजर डाल लेते हैं तो इसके बाद मामा अर्थ ने लोगों को नानी आत दिला दी थी 500 रोपे से गिरते गिरते स्टॉक सीधा 222 रोपे 50% नीचे गिर गया था अब वहां से पुरा सा फुल बैक आ रहा है वो फुल बैक फिल करने जाएका क्योंकि रिजर्ट जब खराब आया था तो ये गाप के साथ खुला था तो 267 से लेके 293 के बीच में गाप छूटा हुआ है ये जो अप मूव है उसको गाप फिल करने जा रहे है तो मैं बहुत जादा एक साथ बनी रोचे नजर राखवानी रह शे अन्या सारे समय देगोंच रजा लेवनो जग्दिश सर जटले आवरे चर्चा करी अपना डिस्क्यूश्योंस सब्सक्यश्योंस जब है यापनी रहे हैं रहाद करी हमारा रिलाइन स्ट झेओ आप तर्य ट्यूफ चे एलासर एंट अजर इंड़ी शेया अब्लाइन सेफलीश्योंस कि हमारी क्लाइट नी प्लामर मा चौकस होई शके प्लमने शेयर बजा मा रोकांड करो तो तुमारी नाना किया सलाकानी सला अचुग ले जो अनि अनुसर जो जब भी पर आपनी चैनल पर में आपने आप आप आचे मारा अंकर तो भी प्राइच है कि क्लाइट के पूर्फोलियो में रॉसकता है एन आ आटी जो स्टार्टिंग में आ बाइट ये वनेटी एट टूंडेट एन टेन और तूंडेट एट एन अपने लेवल अपने अपने प्लाइन को बाइक नियुक्त बॉर्फोलियों में लॉग ज़ूरूर और कोई भी पर् बाइक निफ्टी एजू पन रेंज मां जुवा में रूँँचे पनावे डिसेंबर सिरीज नी शरुवाद कैरेते थाई चे नजरापला सव कोई नी त्यार शे असरेच यो माल बसातलूज मने जशना आप चुरूजा आगरदन अपडेट्स मांटे आप जोतारों न्यू लूजिए क्पितल पुछाद